हेलो फ्रेंज, वेलकम टो एट 24 नॉलेजे, ओफिशल यूटूब चैनल, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे इंडियन एर फोर्स की नियू रिक्रिमेंट नॉटिफिकेशन के ओनलाइन फॉर्म फिल अप प्रोसेस के बारे में, इस फॉर्म को आप मॉबाल से कैसे फिल कर सकते हैं, इसके बारे में हम बात करेंगे इस वीडियो में, तो फ्रेंज, यहाँ पर जो यह नॉटिफिकेशन है, यह आपके एफकेट 01-2022 है, जिसके लिए आप उनलाइन अप्लाइ कर सकते हैं, और इस वेकेंसिया, इस नॉटिफिकेशन से रिलेटेड जानकारी आपको मिल जाएगी जोबरास्ता.com पर लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहाँ पर जाकर आप डेटेल्स को चेक आउट कर सकते हैं, अगर आप एप्लिकेबल हैं, एलिजीबल हैं, अप्लाइ करना चाहते हैं, तो 1-12-2021 से 30-12-2021 तक आप आवेदन कर पाएंगे, तो फ्रेंज, अप्लाइब पोटल है, जहां से आप इसमें आवेदन करते हैं, यहाँ पर फ्रेंज से आपको सबसे पहले साइन अप का एक ऑप्शन मिलता है, जिसमें आपको कुछ बेसिक जानकारी फिल करनी है, सबसे पहले आपको आपके SSCM, मैट टेकुलेशन के अकोर्डिंग, आप आपका father name, आपका mother name देना है, आपकी mail ID देनी है, आपकी nationality और इसके बार आपका mobile number 10 digit का mobile number आप देंगे, इसके बार कोई भी security question आप यहाँ से ले सकते हैं और उसके बार उसका answer आपको यहाँ पर type करना होगा, और यह फ्रेंज से करना जरूरी है, इसके बार फ्रेंज से नीचे आपको यह security code दिया गया है, यह security code एंटर करने के बाद आप यहाँ से sign up कर सकते हैं, इसके बार फ्रेंज से यहाँ पर देखिए, आपका जो next option आपको मिलता है, वो है आपके register successful आप हो चुके हैं, और आपकी registration details आपको send कर दी गई है, और इसके बार फ्रेंज से आपको यहाँ पर जो आपका password बनाना है, उसमे एक special character होना चाहिए, तो आपको यहाँ पर special characters दे गए हैं, यह आपके उस password में होने चाहिए, capital letters आपके उस password में होने चाहिए, और numbers, 0 से लेके 9 तक numbers आप यहाँ पर यूज कर सकते हैं, तो यह आपके password में include होना चाहिए, तो और जो एक capture code है इसके साथ आपको इसमें अब login करना है login करने के बाद friends आपको यहाँ पर देखिए application form का एक option मिल जाएगा सबसे पहले आपको यहाँ पर fcat का एक option मिलता है उसके बाद ncc flying branch का option आपको मिल जाता है तो आपको यहाँ पर सबसे पहले instructions वाले page पर click करना है या link पर click करना है आपके सामने instructions open हो जाएंगे instructions को read out करने के बाद, declare करने के बाद आप save and continue पर click कर देंगे इसके बाद friends आपके सामने यहाँ पर देखिए personal information section open हो जाएगा आपने जो details fill की है वो आप यहाँ पर check out कर सकते हैं इसके बाद friends आपका कोई भी visible identification mark जैसे cut का निशान है, कोई mole है, कोई burn का निशान है आप उसकी entry कर सकते हैं CPSS या PABT का आपका status क्या है तो आप pass या fail है या appearing है तो आप यहाँ पर उसके बारे में जानकारी provide कर सकते हैं और यहाँ से आप view information कर सकते हैं कि आपका यह system है क्या तो computerized pilot system, अगर आप selection system आपने conduct किया है तो आप उसके बारे में जानकारी यहाँ पर provide कर सकते हैं इसके बाद friends, next option आपको यहाँ पर देखने को मिलता है, जो की है आपके यहाँ पर valid commercial pilot license का, अगर आपके पास यह है तो आप यहाँ पर yes or no कर सकते हैं, serving है IAF में तो आप yes or no कर सकते हैं, आपका gender आपको यहाँ पर select करना है, इसके बाद friends, यहाँ पर आपको मिलता है marital status, तो marital status आपको select करना है, नीचे आपको मिलता है आपका DOB section, means date of birth section, तो आपको इस calendar पर click करना है, और आपकी जो भी date of birth है, वो आप यहाँ से select कर सकते हैं, तो यहाँ पर friends, जब आपकी date of birth match कर जाएगी, इसके बाद आप save and continue वाले option पर click कर देंगे, इसके बाद friends, यहाँ पर qualification section, सबसे पहले आपको यहाँ पर select करना है आपका level, तो आपने 10 plus 2 plus gradation किया है, gradation plus post gradation किया है, या integrated PG degree आपने की है, वो आप यहाँ पर select करेंगे, इसके बाद यहाँ पर आपको देना है gradation का level, अब यहाँ पर एक option मिलता है, आपका option A, B, C या D, आप अपने according option select कर सकते है अब यहाँ पर funda यह है, अगर आपने option A select किया, तो यहाँ पर देखिए, आपके पास B, E, B, Tech होना चाहिए, और इसके लिए आप यहाँ पर view detail करेंगे, तो आपको यहाँ पर देखिए, options मिल जाएंगे, तो अगर आपने A option choose करते हैं, तो B, E, B, Tech आपके पास in discipline में होना चाहिए, अगर आपके पास B, Com degree है, B, B, A है, C, A है, तो आप option C select कर सकते हैं, और B, E, B, Tech के लावा कोई भी अधर degree है, तो आप option D select कर सकते हैं, माली जाब B, A, Pass Out है, तो आप option D को select कर लेंगे, तो यह friends से आपको यहाँ पर option select करना है, यह option select करने के बाद यहाँ पर है, आ आपके college का नाम और आपकी university का नाम आपको देना होगा, और आपकी जो date या expected date है, अगर आप pass out है, तो आप passing date दे सकते हैं, और अगर आप यहाँ पर pass out नहीं है, appearing है, तो आप अपनी expected date भी दे सकते हैं, और यह 30 November 2022 तक आपका result आजाना चाहिए, तो आप यहाँ पर date mention कर द यहाँ पर जो option है, इसके according आपको सबसे पहले यहाँ पर आपकी aggregate percentage, मतला overall percentage देनी है, इसके बार आपको physics की percentage देनी है, और mathematics की देनी है, अब यहाँ पर माल लीजिए, अगर आपके पास यह subject नहीं है, और आपने को other option select किया है, तो आप 0 की entry कर सकते हैं, या फिर friends, आपके जो भी numbers हैं, percentage हैं, आपके math में और आपकी physics में, वो आप यहाँ पर enter कर देंगे, यह enter करने के बाद आप इस data को save and continue कर पाएंगे, इसके बाद friends से तीसरा option आपका आता है, course preference का, तो आपकी LGBT के according, आपने जो details फिल की है, qualification फिल की है, उसके according आप किस-किस course के लिए applicable है, वो आपको मिल जाता है, option यहाँ पर, अब आपको उस option पर tick करना है, वो automatic आपको देखे, right hand side पर देखने को मिल जाएगा, आपके according जो भी आप preference यहाँ पर देना चाहें, वो आप यहाँ पर दे सकते हैं, आप एक देना चाहें, दो देना चाहें, सारी देना चाहें, वो आपक according आप देंगे, इसके बार अगर आपका EKT टाइप लगता है, तो आपको वो option आपका open रहेगा, आप उसे select कर सकते हैं, अगर आप BA या फिर कोई other degree option select करते हैं, तो आपका यह option नहीं रहेगा, इसके बार NCC का कोई certificate आपके पास है, आपने SSB पहले दिया है, तो आप yes or no क पर सकते हैं, आपको इस vacancy के बारे में कैसे पता लगा, आप उसके बारे मता सकते हैं, गेट exam अगर आप अपर अप्रेयर किया है, तो आप उसके बारे में जनकाई दे सकते हैं, नहीं तो आप इसमें भी no करेंगे, और save and continue कर देंगे, इसके बार friends से यहाँ पर देखिए, आपके according आपका जो भी address है, वो आप यहाँ पर fill कर सकते हैं, इसके बार friends से nearest railway station कौन सा लगता है, आपका 12 digit का अधार का number आप यहाँ फिल करेंगे, अगर आपका देखिए present and permanent same है, तो आप same as पर click कर सकते हैं, अलग-अलग है तो आप अलग-अलग अपने address की entry करेंगे, औ photo 10-50 के बीच होनी चाहिए, signature 10-50 के बीच में, और आपका यहाँ पार जो thumb impression है, वो भी 10-50 के बीच में, अगर आप male candidate है, तो left thumb impression, और आप woman candidate है, female candidate है, तो right thumb impression आप यहाँ अप लोड करेंगे, और ध्यान रखिएगा, जो भी आप फाइल यहाँ पर बनाते हैं, उसका जो फ thumb underscore impression आपको नाम देना है, फाइल का, signature के लिए आपको signature नाम देना है, और आपको photograph के जो name है, उसमें आपको passport underscore photograph आपको नाम mention करना है, और उसके बाद ही आप इसे upload यहाँ पर कर पाएंगे, अगर आप नाम चेंज नहीं करते हैं, तो यह आपका upload नहीं होगा, तो जो आपक पर upload कर सकते हैं, तो यहाँ पर friends, आपके photograph, signature और left thumb impression upload करने के बाद, आपको इसका preview मिल जाएगा, इसके बाद आप यहाँ से declare करेंगे, और place का नाम लिखेंगे, मतलब आप कहां से इस form को fill कर रहे हैं, उस जगे का नाम यहाँ पर enter करने के बाद, आपको friends, नीचे एक option मिल city, तो आप किस state में और किस exam city पर आपना exam conduct करवाना चाहते हैं, वो आपको यहाँ पर choose करने होंगे, इस तरह से आपको city 1, city 2, city 3, city 4, city 5 का option मिलता है, तो आप यहाँ पर अपने exam centers को choose कर लेंगे, और उसके बाद ही save and continue करेंगे, इसके बाद friends, यहाँ पर आपको मिलता है आ अपने preview से, तो आपको यहाँ पर save and continue का एक option मिलता है, अगर आपको लगता है कोई गलती हो गई है, तो आप back जाकर या home जाकर सही कर सकते हैं, और आपको लगता है कोई गलती नहीं है, तो आप save and continue यहाँ से कर देंगे, अपनी data को आप यहाँ से verify कर लेंगे, और उसके ब application form का print ले सकते हैं, तो आप make payment वाले option पर click करेंगे, इस पर click करने के बाद, यहाँ पर आपके सामने देखिए multiple options हैं, इसमें credit card, debit card, net banking का option है, आप कोई भी एक option को choose कर सकते हैं, payment करने के लिए, और pay वाले option पर आप click करेंगे, इसके बाद यहाँ पर processing होगा, और processing का अपने card की details को आप यहाँ पर fill करेंगे, कि किस तरह का आपका यहाँ पर card है, और इसके बाद friends से यहाँ पर आपको अपने card number, नाम और आपको यह details fill करनी है, confirm करना है, और जैसे ही आप यह confirm करेंगे, आप अपना final print out निकाल कर अपने पास रख पाएंगे future use के लिए, future reference के लिए, तो यहाँ पर friends से मैंने आपको सारी जानकारी provide कर दी है, कैसे आप FKAT 01-2022 का online form mobile से fill कर सकते हैं, step by step process के बारे में, अगर आपको हमारा की वीडियो पसंद आया है, और आप चाहते हैं, ऐसे ही updates आपको लगातार मिल सकें, तो like, subscribe इसे जरूर कीजिए, बाकी की जान झाल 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 झाल झाल